अस्सलाम वालेकुम। गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और मार्केट में अलग अलग तरह के falooda और ड्रिंक आ चुके हैं, लेकिन जब आप घर पर ही इतना शानदार और टेस्टी falooda बना सकते हैं तो फिर क्या ज़रूरत है बाहर से falooda लाने की। आज हम रबड़ीदार falooda की recipe इस video में शेयर करेंगे, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। रबड़ीदार falooda बनाने के लिए सबसे पहले हमें खोआ चाहिए। सौ ग्राम मैंने खोआ लिया है, उसको अच्छे से भून लेंगे पाँच से सात मिनट के लिए, जब तक उसका कलर न चेंज हो जाए। जब उसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तो उसमें हम एक कप दूध डाल देंगे और दूध डाल के उसको खोए में अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसको कलर देने के लिए इसमें मैं दो चुटकी केसर डाल देती हूँ। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास केसर नहीं हो तो आप येलो फूड कलर दो पिंच ऐड कर सकते हैं। उनको अच्छे से मिक्स करेंगे। हल्का सा इसको मीठा बनाने के लिए इसमें दो चम्मच मैं शुगर ऐड कर दूँगी। उनको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है इसमें, rabdi के जैसा। जब ये rabdi इस स्टेज पे आ जाए कि उसका हल्का सा कलर येलो हो जाए और ये गाढ़ा हो जाए, इसमें से हम आधा निकाल लेंगे किसी बाउल में और इसको हम recipe में सबसे लास्ट में यूज करेंगे। इसको निकाल के अच्छे से ठंडा कर देंगे। किचन काउंटर पे रखने के बाद जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इसको फ्रिज में दो घंटे के लिए रख देंगे। चलिए, और जो आधा ये rabdi बचा है इसमें एक कप फिर दोबारा हम दूध ऐड कर देंगे और फिर rabdi में दूध को अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध डाला है तो चीनी थोड़ी सी कम हो गई है, तो इसमें हम दो चम्मच फिर दोबारा से चीनी ऐड कर देंगे। उसको मिक्स करेंगे। और देखिए rabdi को थोड़ा सा गाढ़ा टेक्सचर देने के लिए उसमें मैं एक ब्रेड इस्तेमाल करूँगी। जार में एक ब्रेड डालेंगे और उसको ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से बस। और दूध में अच्छे से उबाल आ गया, चीनी मिक्स हो चुका है। फिर ब्रेड को उसमें दूध में ऐड कर देंगे। बहुत जल्द ये ब्रेड ऐड करने से ये गाढ़ी हो जाएगी और आपको ज़्यादा देर तक इसको पकाना नहीं पड़ेगा। पाँच से छः मिनट बस लगेंगे इतना ही, उतने में ये बेहतरीन rabdi बन के तैयार हो जाएगी। देखिए इसका टेक्सचर इस तरह से चाहिए हमें, बन चुका है। इसको गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको किसी बाउल में निकाल के किचन काउंटर पे इसको भी छोड़ देंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसको भी हम उठा के फ्रिज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए।
जब ये पूरा चिल्ड हो जाएगा तब हम इसका falooda बनाएंगे। rabdi वाला falooda मैं बना रही हूँ। चलिए दोनों को उठा के फ्रिज में रख देते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, ये दो चम्मच सब्जा के बीज ले लेंगे और उसको आधा ग्लास पानी डाल के सोक करके रख देंगे। दो घंटे बाद चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। देखिए rabdi ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो गया, इसमें थोड़ा सा दूध हम और ऐड कर लेंगे और थोड़ा इसको पतला कर लेंगे। और ये जो पहली बार मैंने निकाला था ना rabdi, वो है थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को मैंने काट लिया है। और रूह अफ़ज़ा चाहिए हमें, इसको दूध डाल के और rabdi को थोड़ा सा पतला कर लेंगे हम। ज़्यादा दूध नहीं डालना है, चार से पाँच चम्मच ही दूध इसमें मिक्स करेंगे, बस इतना काफ़ी है। हल्का सा पतला हो गया है, चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। थोड़ा सा चारों तरफ ग्लास में हम रूह अफ़ज़ा डाल देंगे, कलर के लिए है ये। और सबसे पहले मैं ये जो falooda की सेवैयाँ बनाई थी ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको ये falooda की सेवैयाँ देखनी है तो हाल फ़िलहाल में मैंने इसकी recipe share की है, अपने चैनल पे आप जाके देख सकते हैं। तुतमलंगा इसमें ऐड कर देंगे, सब्जा के बीज भी इसे बोलते हैं, तुतमलंगा भी बोलते हैं। आप, आपको जितना खाना है आप अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। चलिए अब जो rabdi मैंने बना के तैयार किया था ना, उसको डाल देते हैं। जब भी आप falooda बनाएं हर चीज़ को चिल्ड कर दे पहले, उसके बाद ही falooda को आप सर्व करें। देखिए टेक्सचर में कितनी गाढ़ी और क्रीमी बन के तैयार हुई है। और ये मैं इसमें रेडीमेड आइसक्रीम डाल रही हूँ, वैनिला आइसक्रीम है। आप इसके बिना भी बना सकते हैं। कभी-कभी जैसे मेहमानों के लिए बनाना है तो आप ऐसे इस तरीके से बना सकते हैं आइसक्रीम डाल के। और फिर जो मैंने सबसे पहले rabdi निकाली थी ना, उसको ऊपर से सर्व करेंगे, क्योंकि हम रबड़ीदार falooda बना रहे हैं। और कुछ ड्राई फ्रूट से हम गार्निश कर देंगे ऊपर से। बादाम और पिस्ता है ये।
और हल्का सा रूह अफ़ज़ा से इसको हम सजा देंगे। बस तो लीजिए, रबड़ीदार falooda बन के तैयार हो गई है। गर्मियों में बनाइए, अपने घरों में पीजिए और इफ्तार में भी इसको बना के आप सर्व कर सकते हैं। video पसंद आई हो तो इसे लाइक और मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। जब आप इसे खाने जाएं तो चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लें, फिर इसे खाएं। चलिए अब इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।